हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? I hope एकदम मस्त हो भाई। हमारे सामने अभी प्रेजेंट है all new Apache RTR 160 cc single seat में, आप देखोगे ऑल ब्लैक कलर में। भाई आज के डेट में ना ब्लैक कलर्स का इतना ज़्यादा डिमांड है कि आप फोर व्हीलर खरीदो या फिर बाइक सेगमेंट में कोई खरीदो, लोग अक्सर चूज़ करते हैं पूरा का पूरा ऑल ब्लैक कलर में। बट अभी हमारे सामने जो प्रेजेंट है वो ब्लैक के साथ साथ रेड कलर के ग्राफिक्स के साथ और ग्रे कलर के ग्राफिक्स के साथ मॉडल, वो भी पूरा का पूरा डिजिटल मीटर में 2024 का अपडेटेड मॉडल है। अपडेटेड मॉडल में क्या कुछ अपडेट हुआ है, इस बाइक का Loan & Finance का क्या प्रोसेस है, आप कितना पैसा देकर इसको डाउन पेमेंट देकर गाड़ी को फाइनेंस करा सकते हो, Features कौन सा बेस्ट है इसमें, आपको माइलेज कितना देगा, सारा चीज़ मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं इस गाड़ी के फ्रंट के लुक से। तो यहाँ पे आप देखोगे इसका जो फ्रंट का लुक है ना, ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगता है। और दूसरा चीज़ ना, इसमें अब आ गया है स्मार्ट कनेक्ट। अभी स्मार्ट कनेक्ट मैं आगे बताऊंगा स्मार्ट कनेक्ट क्या होता है, स्मार्ट कनेक्ट को कैसे कनेक्ट किया जाता है, वो सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आपको सबसे पहले इसका फ्रंट लुक दिखा देता हूँ। इसका मॉन्स्टर लाइक का वाइजर सेक्शन, भाई लिटरली अभी भी लोग अपाची के दीवाने हैं तो ये वाइजर को ही देखकर। और इस वाइजर में यहाँ पे आप देखोगे कि ये जो लाइनिंग है ना, इसमें आपको एलईडी का डीआरएल्स लग गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा प्यूरिफाई लगता है। आप यहाँ पे देखो, अभी मैंने ऑन किया, ऑन करने के बाद आप अगर दूर से देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। इसका आई शेप्ड का दो डीआरएल्स मिलता है और यहाँ पे देखोगे तो पूरा का पूरा एलईडी लाइट्स मिलता है। यहाँ देख रहे हो दो दो एलईडी लाइट्स मिलते हैं, हाई बीम और लो बीम के लिए आपको एलईडी लाइट्स मिलते हैं। बट एक चीज़ ना, इसमें अगर कंपनी टर्न इंडिकेटर जो है वो आपको एलईडी में दे देता तो और भी ज़्यादा प्रीमियम लगता है। बट कोई नहीं, यहाँ पे आपको अभी बल्ब में ही आया है, धीरे धीरे कंपनी अपडेट करेगा, कोई इशू नहीं है। फ्रंट का सेक्शन देख सकते हो कुछ इस तरीके का लगता है। स्मार्ट कनेक्ट का स्टिकर है, स्मार्ट कनेक्ट में क्या कुछ फैसिलिटी आती है अभी मैं आपको आगे बताऊंगा। आइए फ्रंट की सस्पेंशन की तरफ देखते हैं। तो फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक टाइप का सस्पेंशन मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है बोले तो, बट हाँ अगर यूएसडी रहता तो और भी ज़्यादा प्रीमियम लगता है, ठीक है। इसके साथ साथ फ्रंट की सस्पेंशन की बात हो गई। फ्रंट की फेंडर सेक्शन की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देखोगे फ्रंट का जो फेंडर सेक्शन है ना वो कुछ इस तरीके का आता है। यहाँ पे आपको कार्बन फिनिशिंग मिलता है। कार्बन फिनिशिंग से क्या होगा कि आपका जो बाइक में स्क्रैचेज आते हैं वो पता नहीं चलता है। रेड कलर के साथ यहाँ पे सिल्वर कलर का कार्बन फिनिशिंग देखने को मिलेगा, पूरा का पूरा ग्लॉसी ब्लैक में, और नीचे में आपको यहाँ पे फाइबर बॉडी मिलता है। इसके साथ साथ सुपर मोटो एबीएस मिलता है। यहाँ पे आपको सुपर मोटो का एबीएस मिलेगा, सिंगल चैनल एबीएस के साथ मिलता है। आप में इसमें ड्यूअल चैनल नहीं मिलेगा। फ्रंट के टायर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे 90 बाई 90 सेक्शन के 17 इंच के टायर मिलते हैं। 17 इंच का आपको यहाँ पे कंपनी ट्यूबलेस टायर प्रोवाइड कराती है जो कि कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है। रेड कलर का आपको टीवीएस रेसिंग का स्टिकरिंग मिलता है। और इसके साथ साथ इसका जो ये जो डिस्क पैड देख रहे हो ना, ये पेटल टाइप है। ये जो क्रॉस कटिंग जो देख रहे हो ना, इससे होता क्या है कि आप अगर ब्रेकिंग करते हो तो जल्दी ये हीट नहीं होता है, ये हीटिंग को थोड़ा सा कम करता है। तो ये चीज़ है। आइए अब जानते हैं इसके इंजन सेक्शन के बारे में। तो इंजन जो है इसका वो आपको 159 सीसी का फोर स्ट्रोक आपको सिंगल सिलेंडर में इसका इंजन मिलता है।
जो कि मैक्सिमम पावर आपको 16.04 पीएस की प्रोवाइड कराती है और 13.8 एनएम का मैक्सिमम टॉर्क मिलता है। इसके साथ साथ एक और चीज़ गौर करने वाली है, यहाँ पे आप देख रहे हो ना, ये जो हॉर्न सेक्शन है वो डबल मिलता है, जो कि थोड़ा सा अच्छा लगता है। आप कहीं मार्केट वाले एरिया में अगर इसको हॉर्न को मारते हो तो बड़ा ही प्रीमियम लगता है और थोड़ा सा स्पॉटी लगता है। यहाँ पे आपको इंजन काउल मिलता है टीवीएस रेसिंग के स्टिकर के साथ, आपको काफ़ी अच्छा लगेगा। इसके साथ साथ ये जो है ना आरटीएफआई रेस ट्यून्ड में फ्यूल इंजेक्शन के साथ आता है। अब आपको कार्बोरेटर कंपनी ने बंद कर दिया है, पूरा का पूरा फ्यूल इंजेक्शन पे ये वर्क करता है। बात करते हैं इसके फ्यूल टैंक की, तो यहाँ पे आप देखोगे कुछ इस तरीके से आपको मस्कुलर टाइप का डिजाइन लगाया है, जो कि आपको मैं यहाँ से आगे से दिखा दूँ तो ये देखो फ्यूल टैंक दिख रहा है, ये चीज़ और ये चीज़ आपको यहाँ से दिखेगा, जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। बीच में आप देखोगे तो यहाँ पे आपको टीवीएस का एक बेजिंग मिल जाता है, जो कि काफ़ी स्पॉटी लगता है। और ये रेसिंग जो है ना सिंस 1982 से चला रहा है। ये ई ट्वेंटी वाली मॉडल है, यानी बोले तो इसमें आप इथेनॉल भी फिल करके चल सकते हो। 12 लीटर का फ्यूल टैंक का कैपेसिटी मिलता है। अब इसमें माइलेज में या फिर चौक वाला कार्बोरेटर वाला कोई सिस्टम नहीं रहा है, यहाँ पे इसको हटा दिया है, पूरा का पूरा इस बाइक को फ्यूल इंजेक्शन पे वर्क करता है, ठीक है। इसके साथ साथ गियर सेक्शन की मैं बात करूं तो five speed top gear box के साथ आपको यहाँ पे इसका गियर सेक्शन मिलता है, ये देख रहे हो। इसके साथ साथ side stand engine cut off मिलता है, आपका स्टैंड लगा हुआ रहेगा तो आपका गाड़ी गियर में अगर आप स्टार्ट करते हो तो वो स्टार्ट ही नहीं होगा। इसके साथ कार्बन फाइबर फिनिशिंग में यहाँ पे कुछ इस तरीके का बैटरी पैनल के पास मिलता है, अपाची का स्टिकर मिलता है। और सीट काउल के पास बात करें तो सीट जो देखोगे वो आपको सिंगल सीट में भी मिलता है, ये इस तरीके से रेड कलर का स्ट्रिपिंग के साथ, जो कि राइडर का जो सीट है वो थोड़ा सा डाउन है, यानी शॉर्ट हाइट वाले बंदे भी इसको चला सकते हैं। अब बात कर रहे हैं हाइट की, तो ओवरऑल इस बाइक की जो लेंथ है ना वो आपको दो हज़ार पचासी एम एम की ओवरऑल लेंथ मिलती है। और हाइट की बात करें तो ग्यारह सौ पाँच एम एम की इसकी ओवरऑल हाइट मिलती है। सीट हाइट अब किस तरीके के लोग इसको चला सकते हैं, तो जिनका हाइट पाँच फीट दो इंच या पाँच फीट के आसपास है वो इस बाइक को ईजिली चला सकते हैं, कोई भी इशू नहीं होगा। सात सौ नब्बे एम एम इसका सीट हाइट भी दिया गया है। साथ ही साथ ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे इसका जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो एक सौ अस्सी एम एम के आसपास आपको इसका ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलता है। और पीछे के टायर सेक्शन की बात करें तो पीछे में आपको इसका जो टायर है वो थोड़ा सा आपको यहाँ पे मोटा मिलता है, ये देखोगे 120 mm का चौड़ाई मिलता है। जी हाँ, प्रोफाइल की मैं बात करूं तो 120 बाई 70 आर 17 के साथ आपको इसका टायर मिलता है, जो कि 200 mm का ब्रेक डायमीटर है। यहाँ पे आप देखोगे इसमें एबीएस नहीं मिलता है, बट यहाँ पे इसका जो डिस्क ब्रेक का डायमीटर है ना वो आपको 200 mm का ब्रेक डायमीटर भी देखने को मिलता है। इसके सस्पेंशन की बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे दोनों ही साइड से एमआईजी का मोनो ट्यूब इन्वर्टेड आपको गैस शॉक का सस्पेंशन देखने को मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है। आप अपने वेट के अकॉर्डिंग इसके सस्पेंशन को यहाँ से एडजस्ट भी कर सकते हो। इसके साथ साथ ग्राफिक्स की मैं बात करूँ तो सीट काउल के जस्ट नीचे देखोगे तो आर टी आर 160 का बेजिंग और यहाँ पे कुछ इस तरीके का आपको स्टिकरिंग मिलेगा। यहाँ पे आपको पूरा का पूरा कार्बन फिनिशिंग, मतलब छोटे से छोटे पार्ट को भी इन्होंने कार्बन फिनिशिंग में लाया है। अब कार्बन फिनिशिंग में बेसिकली लाने का मतलब क्या होता है कि गाड़ी में कभी इनकेस स्क्रैच हो जाए ना तो वहां पे पता नहीं चलेगा। इसके साथ साथ एग्जॉस्ट पाइप देखोगे कुछ इस तरीके से आपको यहाँ से इसका एग्जॉस्ट पाइप आया है और यहाँ से गया है, ठीक है। ये थोड़ा सा अच्छा लगता है, बट अगर इसको नेकेड कर देते तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ पे आप देखोगे क्रोम का प्लेट लगाया हुआ है आरटीआर के स्टिकरिंग के साथ। फुट पैक्स की बात करें तो एल्यूमिनियम में आपको फुट पैक्स मिलता है। यहाँ पे आपको एडजस्टेबल फुट पैक्स मिलता है, ये एडजस्टेबल है। ब्रेकिंग सिस्टम आपको कुछ इस तरीके से मिलता है और सीट मैंने आपको दिखा दिया। आते हैं अब पीछे की टायर सेक्शन की तरफ, तो मैंने पीछे का टायर आपको दिखा दिया, 120 एम एम चौड़ाई के साथ है। टेल लाइट सेक्शन की तरफ बात करें तो टेल लाइट सेक्शन आपका कुछ इस तरीके का है। यहाँ पे आप देखोगे, एक बार मैं इसका लाइट को ऑन करता हूँ, आप यहाँ से देखना, ये देख रहा है, ये देखो पूरा का पूरा एलईडी लाइट लगा दिया है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है एलईडी लाइट्स के साथ। और वही मैं बात कर लेता हूँ ये कौन सा मॉडल है, तो आप यहाँ पे देखोगे 20/4/2024 को ये मैन्युफैक्चर हुई है, मतलब अप्रैल 20 अप्रैल को ये मैन्युफैक्चर हुई है 2024 में, जो कि आप यहाँ से देख सकते हो। इसके साथ साथ पीछे में आ जाते हो तो आपको स्प्लिट में इसका ग्रैब हैंडल, यहाँ पे कुछ इस तरीके का स्प्लिट में ग्रैब हैंडल, यहाँ भी आपको स्टिकरिंग का काम मिलेगा और भी बहुत सारे फीचर जैसे यहाँ पे देखोगे तो साडी गार्ड मिलता है, ये एसेसरीज में लगता है, बट हाँ एसेसरीज का कोई पैसा नहीं देना होता है, बिल्कुल फ्री है एसेसरीज जो कि आपको ये लगा कर देते हैं। अब आइए चलिए बात करते हैं इसके मीटर कंसोल की तरफ कि क्या कुछ अपडेट करा है मीटर कंसोल में। भैया मैं बात कर लूँ डायरेक्टली तो आपको मीटर कंसोल में बहुत सारा अपडेट मिलेगा। सबसे पहले तो यहाँ पे इसका मिरर देख सकते हो, कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे मिरर आता है। अब हम बात कर रहे थे स्मार्ट कनेक्ट का, तो स्मार्ट कनेक्ट के बारे में आपको बताएंगे। इससे पहले इसका जो हैंडल बार सेक्शन है वो आपको दिखाते हैं। यहाँ पे आपको एल्यूमिनियम में इसका क्लच सेक्शन मिलता है, ये काफ़ी अच्छा इसका क्लच है। पास लाइट का ऑप्शन यहाँ पे मिलता है, हाई बीम लो बीम ये मिलता है। और ये जो आई बटन है ना, ये वॉइस असिस्ट है। जैसे आप कार में एलेक्सा का यूज़ करते थे उसी तरह आप अपने जब फ़ोन को इस गाड़ी से इस बाइक से कनेक्ट करोगे ना तो आप आई बटन को दबाकर वॉइस रिकॉग्निशन कर सकते हो। यहाँ पे टाइपिंग करने का कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इसके साथ टर्न इंडिकेटर सेक्शन और ये हॉर्न आपको मैंने दिखाया था ड्यूअल हॉर्न, अभी एक बार इसका साउंड सुनना आप। सुन रहे हो, सुन रहे हो, आपको ड्यूअल टोन में इसका साउंड मिलता है। और यहाँ पे देखोगे इस हैंडल बार में तो रेड कलर का आपको इंजन किल स्विच मिलता है, मोड के ऑप्शन मिलते हैं। इस मोड में क्या होगा कि यहाँ पे आपको बहुत तरीके का मोड मिलता है। आपको मैं यहाँ से दिखा दूँ मोड को दबा करना, तो ये देखो अपना स्पोर्ट्स मोड आ गया, ये रेन मोड आ गया, ये अर्बन मोड आ गया और ये स्पोर्ट्स मोड आ गया। यानी तीन तीन तरीके के इसमें मोड्स मिलते हैं। ये होता क्या है बेसिकली, अगर आपका बरसात का मौसम है, आप रेन मोड में चलाते हो तो इसमें जो सिंगल चैनल एबीएस है वो बहुत अच्छे से वर्क करता है, आपका बाइक कभी भी स्किड नहीं करेगा। दूसरा चीज़, अर्बन मोड, अर्बन मोड शहर में चला रहे हो तो शहर में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होता है, तो उस ट्रैफिक में अगर आप अर्बन मोड में लगाकर चलाओगे तो आपका जो माइलेज है ना वो बहुत अच्छा देगा। इसके साथ स्पोर्ट्स मोड, थोड़ा सा बाइक का फील लेना चाहते हो, लंबे समय के लिए चला रहे हो बाइक को, हाईवे पे चला रहे हो, तो आप स्पोर्ट्स मोड में लगा के चलोगे तो थोड़ा सा वहाँ माइलेज इन डाउन होगा, बट जो बाइक का पावर है ना वो आपको मज़ा आएगा चलाने में, फील आएगा इस बाइक को चलाने में। साथ ही साथ इस साइड से मैं आपको दिखा दूं तो इसका जो ब्रेकिंग, ये ब्रेकिंग आपको कुछ इस तरीके का ब्रेकिंग मिलता है। आपको मीटर कंसोल की तरफ पूरा का पूरा दिखाते हैं, तो उससे पहले मैं आपको दिखा दूं की इस Apache RTR 160 का जो की है कुछ इस तरीके से मिलता है। वेब की आपको नहीं मिलता, नॉर्मल की मिलता है। इसके साथ साथ ऑन करेंगे तो कुछ इस तरीके से इसका कंसोलिंग होता है। देखो सबसे पहले तो आरपीएम लिमिट यहाँ दिखेगा, फ्यूल गेज दिखेगा, टाइमिंग दिखेगा, स्पीडोमीटर दिखेगा, यहाँ पे आपको ट्रिप मीटर दिखेगा, गियर शिफ्ट एडवाइजर दिखेगा, ब्लूटूथ कनेक्शन दिखेगा, एवरेज स्पीड कितना चला, स्पोर्ट्स मोड, ये सारी चीज़ें। इसके बाद इंजन मालवेयर फंक्शन मिलता है, एबीएस का ऑप्शन मिलता है, हेडलाइट का ऑप्शन मिलता है, न्यूट्रल का बेसिंग मिलता है और यहाँ पे एक फ्यूल का मिलता है। और इस बटन से आप इसको कंट्रोल कर सकते हो, लैप टाइमर मोड में लगा सकते हो, हाई स्पीड मोड लगा सकते हो, यहाँ जीरो से सिक्सटी जो है वो कितने कितने सेकंड में चला गया वो चीज़ देख सकते हो। इसके बाद भी बहुत सारी चीज़ें को आप यहाँ से देख सकते हो। अब ये स्मार्ट कनेक्ट का मतलब क्या होता है? स्मार्ट कनेक्ट में अगर आप इस ऐप के थ्रू, टीवीएस का जो ऑफिशियल ऐप है उस ऐप के थ्रू इस बाइक को कनेक्ट करके रखते हो ना, तो क्या होगा कि इन केस अगर कभी आपका एक्सीडेंट भी हो जाता है तो आपका जो रजिस्टर्ड नंबर होगा उस नंबर तक ये ओटीपी या मैसेज के थ्रू पता चल जाएगा, हाँ अगले बंदे का यहाँ पे एक्सीडेंट हो गया, ऐसे ऐसी ये लोकेशन है। और भी तमाम तरीके का जो चीज़ है वो आप अपने फ़ोन से इसको पूरा का पूरा कंट्रोल कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें थी अपाची आरटीआर के बारे में। बाकी मैं माइलेज के बारे में बात कर लूँ तो ये जो बाइक है ना, आराम से आपको 50 टू 55 किलोमीटर प्रति लीटर के हिसाब से देती है। 50 तो एवरेज देगी अगर आप अच्छे से चलाते हो। अगर आपका चलाने का जो आ, आ, मतलब क्या ही बोले आपको, चलाने का जो आइडिया है या स्किल है, अगर आप अच्छे से चलाते हो तो ये जो बाइक है ओवरऑल आपको 50 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से माइलेज भी देने वाली है। और इसके साथ साथ इसका जो Price है ना, अभी मैं आपको बताता हूँ, इसका जो एक शोरूम Price है सिर्फ और सिर्फ वन लाख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड इसका एक शोरूम Price है हमारे यहाँ झारखंड में। ऑन रोड Price की बात करें तो ये बहुत सारे मॉडल में आता है। आप अपाची देखोगे ना तो कोई जो रहता है वो अपाची वो सिंगल डिस्क में भी आता है, कोई अपाची रहता है वो डुअल डिस्क में भी आता है, और कोई अपाची रहता है वो डुअल डिस्क स्मार्ट कनेक्ट के साथ रहता है। तो अभी हमारे सामने जो प्रेजेंट है ये टॉप मॉडल की अपाची है, ब्लैक कलर में ड्यूअल डिस्क के साथ है। यहाँ भी डिस्क है, पीछे भी डिस्क है और स्मार्ट कनेक्ट है ब्लूटूथ के साथ। इसकी जो एक शोरूम Price है one lakh twenty six thousand एक शोरूम Price है। और ऑन रोड Price की मैं बात करूँ तो वन लाख फिफ्टी फोर थाउजेंड के आसपास हमारे यहाँ शारदा मोटर्स डाल्टनगंज में आपको इस बाइक की ऑन रोड Price पड़ेगी लगभग लगभग one lakh fifty three thousand nine hundred something, यानी कह सकता हूँ मैं एक लाख चौवन हजार रुपए के आसपास इसका ऑन रोड Price पड़ेगा। तो ये है Apache R T R one sixty C C जो कि 2024 की अपडेटेड मॉडल है। आपको ये वीडियो में मैंने सारा कुछ बता दिया। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। हमारे चैनल पर पहली बार होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा और आप हमारा ये जानकारी आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताइएगा। Thank you so much for watching, bye bye.